भाईया दूज के बाद हमनी के छेत्र में सबसे महत्पून पर्व छट के तैयारी सुरू हो जाला। छट वैसे था हमनी के भूचप्री परदेश पर्व में बड़ा पवित्रता और साथना के साथ मनावल जाला। लेकिन विहार जारकड में ता छट पर्व से बड़ा कौनो उत्सा नहीं हो केला। चड पूजा, चार दिन के उस्सब होखेला, इस पर्व के शुरुआत, कातिक शुक्ल, 24 दिन से शुरु होखेला, और इस समाप्तिक कार्तिक शुक्ल, सब्तमी के खोखेला. ये चार दिन में बरती लोगन लगातार 36 धंटा के ब्रत रखे ली और ये बीच पानी तक ना पील जाला जोना लोग छट पर्व के ब्रत रखेला उनोगन जीवन नहाई खाई से छट पर्व के खत्म होके तक सन्यासी के तौर पर बितावे के पड़ेला चौतरती के दिन अतिम बेर बरती नमक के सेवन करेला नहाई खाई के भूजन तक और इन अलग होके एक राफबाद छट पर्व के समाप्ति तक नमक के सेवन ना कहिल जाला एक ही परिवार के सब लोगन तक सिर्फ सब्त्वी भोजन के करेला दूसर दिन यानी कार्तिक शुक्ल पक्ष के पंचमी सब बरती लोगन दिन भर के उबवास रखे ले और शाम के सब बरती लोगन खीर और रोटी के भोजन करेले चट पूजा के इविदी के हमनी के खरना कहल जाला खरना के परशाद बहुत महत्पुन हो खेला एसे एकराख से आपन हित मित्र तथा में सम में बाटल जाला खरना के भोजन में नमक चीनी औरी औरी कृतिम कौनो भी प्रकार के समान के उपियोंग नेखे हो खेला खीर गुर से बनावने अब जाला नेक्स्ट नाइन न्यूज रूम से प्रयांका राज कुल कूट